नमस्कार, मैं हूं नीरज कुमार और आप देख रहे हैं Mi Media News. वक्त हो गया है आज के ताजा तरीन खबरों का। आज से नागौर विधानसभा क्षेत्र के प्रवास पर रहेंगे हिमाचल के सीएम सुखविंदर सिंह सुक्खू, जहां मसाही में जन समस्याओं की करेंगे सुनवाई। बिल्किस बानो केस में सभी 11 दोषियों को फिर से जाना होगा जेल। सुप्रीम कोर्ट ने गुजरात सरकार के आदेश को किया रद्द। इलाहाबाद हाईकोर्ट ने राष्ट्रीय लोकदल प्रमुख जयंत चौधरी को चुनाव आचार संहिता और कोविड नियमों के उल्लंघन के मामले में राहत देते हुए आरोप पत्र पर संज्ञान लेने और आपराधिक कार्रवाई पर रोक लगा दी है। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के घोषणा के महज कुछ घंटों बाद ही राज्य सरकार ने 2.30 लाख आंगनवाड़ी सेविकाओं और सहायिकाओं के साथ ही त्रिस्तरीय पंचायत प्रतिनिधि के मानदेय में वृद्धि कर दी है, जहां कैबिनेट बैठक में कुल 19 प्रस्ताव स्वीकृत किए गए। अग्निवीर भर्ती को लेकर हो जाएं तैयार, 17 जनवरी से होंगे ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन। हरियाणा में एंटी करप्शन ब्यूरो ने भ्रष्टाचारियों पर बड़ी कार्रवाई करते हुए एसीबी के इंस्पेक्टर और डीएसपी के रीडर ईएचसी को 1 लाख रुपए रिश्वत लेते रंगे हाथों गिरफ्तार किया। इस मामले पर एसीबी महानिदेशक ने कहा कि भ्रष्टाचारी चाहे कोई भी हो, किसी भी विभाग का हो, कार्रवाई किया जाना तय है। आज मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की अध्यक्षता में झारखंड कैबिनेट की बैठक होगी। इसे लेकर सभी विभागों ने अपने अपने स्तर पर तैयारियां पूरी कर ली है। छत्तीसगढ़ के नवा रायपुर के तेंदुआ गांव स्थित राज्य का पहला institute of driving and traffic research centre तैयार हो गया है, जहां आधुनिक उपकरण लगाए गए हैं। अब कैमरे और सेंसर युक्त इस ट्रैक में निर्धारित मापदंडों और समय के बीच ड्राइविंग टेस्ट पास करना होगा, तभी चालकों को लाइसेंस मिलेगा। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक इस न्यूज को लाइक और कमेंट नहीं किया है तो प्लीज लाइक और कमेंट कर दीजिए, क्योंकि आपके लाइक और कमेंट का मैं कब से इंतजार कर रहा हूं और जैसे ही आपके लाइक कमेंट आते हैं हमारे खुशियों का ठिकाना नहीं रहता। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 3 दिवसीय गुजरात दौरे पर हैं, जहां गुजरात ग्लोबल समिट में हिस्सा लेंगे। साथ ही आज और कल गुजरात में लोकसभा चुनाव के मद्देनजर बीजेपी कार्यकर्ताओं में जोश भरने के लिए कई कार्यक्रम में भी शामिल होंगे। दिल्ली आबकारी घोटाला मामले में गिरफ्तार आम आदमी पार्टी के राज्यसभा सदस्य संजय सिंह की जमानत याचिका पर आज सुनवाई होगी, जहां ईडी जमानत पर विरोध करेगी। खराब मौसम के कारण केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह का जम्मू कश्मीर दौरा रद्द कर दिया गया है, जो आज यहां आने वाले थे और विकासशील भारत संकल्प यात्रा की शुरुआत करने वाले थे। मुंबई के कई इलाकों में आज होगी पानी की किल्लत। बोरीवली जलाशय का संरचनात्मक ऑडिट के कारण पानी की आपूर्ति बाधित रहेगी। उत्तर प्रदेश में सीटों के बंटवारे को लेकर सपा प्रमुख अखिलेश यादव ने बुलाई पार्टी पदाधिकारियों की बैठक, लखनऊ में करेंगे मंथन।
आज है प्रवासी भारतीय दिवस, जिसे हर वर्ष 9 january को मनाया जाता है। बता दें कि भारत के विकास में प्रवासी भारतीय समुदाय के योगदान को चिन्हित करने के लिए वर्ष 2003 से भारतीय प्रवासी दिवस मनाना शुरू किया गया था। महाराष्ट्र विधानसभा अध्यक्ष राहुल नार्वेकर शिवसेना के 54 विधायकों की अयोग्यता पर कल 10 january को फैसला सुनाएंगे। इस फैसले पर मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे सरकार का भविष्य टिका हुआ है। साथ ही संवैधानिक कारणों से पूरे देश की निगाहें इस फैसले पर है। गुजरात के कच्छ जिले के रन में पाकिस्तान भारत सीमा से सटे खावरा गांव में दुनिया का सबसे बड़ा हाइब्रिड रिन्यूएबल एनर्जी पार्क बनाया जा रहा है, जिससे 30,000 मेगावाट बिजली उत्पादन होगा। यह अक्षय ऊर्जा पार्क प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का ड्रीम प्रोजेक्ट है। भारत के दोस्त माने जाने वाले इजराइल ने भी मालदीव को आईना दिखाते हुए लक्षद्वीप की प्राकृतिक खूबसूरती की जमकर सराहना की। साथ ही उसने लक्षद्वीप के लिए एक बड़ा ऐलान भी किया कि वह इस केंद्र शासित प्रदेश में आज से समुद्री पानी को साफ करने के प्रोजेक्ट पर काम शुरू कर देगा। खंडवा मध्य प्रदेश के रहने वाले दृष्टिबाधित मुस्लिम भजन गायक और कवि अकबर ताज को राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा के लिए आमंत्रण मिला है, जहां अयोध्या में होने वाले राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा समारोह के लिए आमंत्रण मिलने पर गायक ने खुशी व्यक्त की और कहा, मैं वहां जाऊंगा और भगवान का गुणगान करूंगा। हिमाचल प्रदेश के खेल मंत्री विक्रमादित्य सिंह ने कहा है कि वे 22 january को अयोध्या जाएंगे, राम मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम में भाग लेंगे। उन्होंने आगे कहा कि यह ऐतिहासिक क्षण है, हिमाचल के चुनिंदा लोगों को इसका निमंत्रण मिला है, वे खुद को भाग्यशाली मानते हैं जो उन्हें इसका निमंत्रण मिला है। उन्होंने निमंत्रण देने के लिए विश्व हिंदू परिषद और आरएसएस का आभार व्यक्त किया। बंगाल में ईडी पदाधिकारियों पर हुए हमले को लेकर बोले डीजीपी, कहा कानून तोड़ने वालों के खिलाफ होगी सख्त कार्रवाई। दोस्तों, मैं देख पा रहा हूं कि आप में से बहुत सारे लोगों ने न्यूज को लाइक किया है और कमेंट भी किया है, लेकिन अभी भी बहुत लोग बाकी हैं जिन्होंने न्यूज को लाइक और कमेंट नहीं किया है। उनसे भी आग्रह है कि प्लीज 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 वे भी न्यूज को लाइक कर दें, कमेंट कर दें, साथ में शेयर भी कर दें। तो ये थी आज की ताज़ा तरीन खबरें। ऐसे ही खबरों से अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, नोटिफिकेशन बेल को दबाइए, वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि देश और दुनिया के तमाम खबरों से आप और आपके जानने वाले रह सकें अपडेट।